हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित खट्टर और मैं cam solution ludhiana से बोल रहा हूँ। और हम कर रहे थे mastercam twenty twenty के अंदर कुछ tips and tricks, तो जिसमें से आज हम करने वाले हैं सबसे पहली important contour centre and exit point. तो इसमें क्या ऑप्शन है हमारे पास, सपोज करो मेरे पास यहाँ पे देखो एक कंटूर टूल पाथ बना हुआ है, ठीक है। तो अगर आपने कंटूर टूल पाथ की tutorial नहीं देखा हुआ तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाके आप कंटूर टूल पाथ का लिंक देख सकते हैं। और इस tutorial में हम आज क्या करने वाले हैं, अभी ये देखो एक टूल पाथ बना हुआ है, पर इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है कि ये देखो एक ऑब्जेक्ट जो है वो मेरा बाहर से टूल की कटिंग कर रहा है, है ना, जो एंट्री हो रही है वो बाहर से हो रही है और एक में अंदर से हो रही है। तो हम चाहते हैं कि हमारा एंट्री और एग्जिट पॉइंट हमारे हिसाब से आए, ठीक है। तो उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, उसके लिए मेरे को ऐसे एक पॉइंट लगाने पड़ेंगे जहाँ से मेरे को एंट्री और एग्जिट पॉइंट लगाना, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कंटूर में जाएंगे, अपनी ज्योमेट्री सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ज्योमेट्री सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आती है पॉइंट, तो पॉइंट पे मैंने क्लिक किया और ये पॉइंट सेलेक्ट कर दिया, तो ओके करेंगे तो हमारे पास उसके बाद हमने टूल ले लिया, कटिंग पैरामीटर में हमने बाकी कोई भी चेंजेस नहीं कर रहा, मैं सेम रहने दे रहा हूँ। यहाँ पे लीड इन लीड आउट में एक ऑप्शन होती है use entry point and use exit point. तो जो हमने पॉइंट सेलेक्ट किया तो उसको यूज़ करेगा ये एंट्री पॉइंट से और एग्जिट पॉइंट से। ओके करके देखते हैं कि हुआ कि नहीं हुआ। देखो नहीं हुआ। ऐसा क्यों नहीं हुआ, उसका कारण बहुत इंपॉर्टेंट है जो समझना कि ये पॉइंट हमने देने के बावजूद हमारी सिलेक्शन में क्यों प्रॉब्लम आई। तो उसका कारण ये है कि ज्योमेट्री में एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो पॉइंट है वो पहले होना चाहिए सिलेक्शन में और चेन बाद में होनी चाहिए। तो इस पॉइंट को मैं पकड़ के अगर ऊपर कर देता हूँ, ओके कर देते हैं और जनरेट करते हैं, तो ये देखो स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो गया, ठीक है। आपको अगर अंदर चलाना है टूल पाथ या बाहर चलाना है तो उसके लिए आप कंपनसेशन में लेफ्ट या राइट कर सकते हैं कि आपको एंट्री अंदर से लेनी है या बाहर से लेनी है, ठीक है। तो एक तरीका ये है कि आपको स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा देना है और एग्जिट पॉइंट कौन सा देना है, ठीक है। बट अब ये प्रॉब्लम क्या होती है कि <clears throat> हमारे पास हैं बहुत सारे ऑब्जेक्ट, ठीक है, तीन सर्कल हैं, दो रेक्टेंगल हैं, ठीक है, एक दो रेक्टेंगल यहाँ पे भी हैं, ठीक है। तो आपको क्या चीज़, अब जैसे एक एक को करेंगे तो ये बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा टास्क सबका पॉइंट सेलेक्ट करने में। तो उसके लिए सपोज करो जैसे मेरे पास यहाँ वायर फ्रेम में, इसके लिए मैंने यहाँ बाहर पॉइंट लगा दिया, हम्म नहीं अंदर ही लगाते हैं, तो अंदर मैंने यहाँ पे लगा दिया। तो आपको जो एंट्री पॉइंट देना है तो वो वाला पॉइंट आप दे सकते हो, ठीक है। ये जो ऑप्शन आ रही थी लीड इन लीड आउट में, तो यहाँ पे लीड इन लीड आउट में अगर हम एंट्री और एग्जिट परपेंडिकुलर कर दें और ये आर्क रेडियस ज़ीरो कर दें, ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से नज़र आने लग जाएगा। ठीक है, तो एंट्री कहाँ से लेनी है और एग्जिट कहाँ से लेना है। और इसमें भी ज्योमेट्री अब जब हम सेलेक्ट कर रहे हैं ये वाली, तो इसको मैं कर देता हूँ चेंज साइड, ओके, और जनरेट, तो ये बाहर वाली साइड चली जाती है। अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ से भी ले सकते हैं, टूल पाथ में जाके चेंज ज्योमेट्री में जाके यहाँ से भी हम इसकी चेंज साइड कर सकते हैं। ठीक है, अंदर चाहिए या बाहर चाहिए। ठीक है, रिवर्स चेन भी कर सकते हैं, तो अगर इधर को जाना है तो उसके अकॉर्डिंग हम रिवर्स भी कर सकते हैं। तो जनरेट किया हमने, तो ये अभी हमारी बिल्कुल ठीक है। ठीक है, इसकी चेंज साइड एक बार फिर से कर देता हूँ ताकि ये मेरा अंदर से आने लग जाए। Okay okay generate. Video को देखने का सबसे अच्छा तरीका होगा कि जैसे जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ वैसे वैसे आप भी करो। ठीक है, तो हम एक और टूल पाथ बनाते हैं दोबारा से, कंटूर टूल पाथ, जिसमें मुझे बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। ठीक है, तो उसके लिए मैं ये हम जो हमारी जो सेकंड ऑप्शन है ज्योमेट्री की सिलेक्शन कैसे करनी है वो मैं आपको दिखाऊंगा कि ज्योमेट्री सिलेक्शन कैसे करनी है। बट उससे पहले आप क्या करो, वीडियो को लाइक का बटन दबा दो, और अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है mastercam में, पावर मिल में, एन एक्स में, सॉलिडवर्क्स में, कैटिया में, किसी भी सॉफ्टवेयर में कैड cam से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है तो आप मेरे को इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हो। ठीक है, तो कोशिश करेंगे उसका ट्यूटोरियल बनाने की अच्छे से। तो हम बात कर रहे थे अगर हमारे को मल्टीपल ऑप्शन सेलेक्ट करनी है तो हम क्या करेंगे, टूल पाथ में जाएंगे, कंटूर टूल पाथ लिया। तो अभी देखो जैसे ही मैं इसको इसके ऊपर क्लिक करता हूँ सर्कल पे, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन आती है चेन फीचर। तो अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखो कुछ भी नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? इसका मकसद तो ये होता है कि सेम चीज़ें सिलेक्ट करना। तो उसके लिए पहले हमारे को इसकी ऑप्शंस में जाना पड़ेगा, चेन फीचर ऑप्शन में, और यहाँ पे हम कर देंगे अभी आइडेंटिकल है। आइडेंटिकल का क्या मतलब होता है, अभी देखो इसको तो उसने नहीं किया, मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ, छोड़ दिया हमने। आइडेंटिकल का मतलब होता है जब सेम चीज़, जैसे मैंने अगर ये वाला सर्कल को सिलेक्ट किया और इस पर क्लिक करता हूँ तो उसके आइडेंटिकल जो है, जो सेम साइज है, सेम रेडियस का, चाहे रेक्टेंगुलर हो, चाहे अब जैसे मैं रेक्टेंगुलर ले लेता हूँ तो भी हम इसको जो सेम होंगे, आइडेंटिकल होंगे बिल्कुल साइज में, वही सिलेक्ट होंगे। ठीक है, तो मैंने सेम आइडेंटिकल नहीं मुझे चाहिए, मुझे चाहिए शेप मैच, जिसकी शेप मैच करती हो वो भी हो जाए। तो यहाँ पे अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा और उसके बाद मैं इस पर क्लिक करूँगा तो सेम सेम जो है शेप, चाहे सर्कल है तो सर्कल हो जाएंगे, और अगर मैंने एक रेक्टेंगल करके इसके ऊपर क्लिक किया तो वो वाले हो जाएंगे। ठीक है, तो वो चीज़ आपको ज्योमेट्री से यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं, चेन फीचर में और चेन फीचर ऑप्शन में, ठीक है। तो एक बार ओके करके देखते हैं, इसमें एक दो ऑप्शन और भी है वो भी बताता हूँ मैं। इसको ओके करेंगे, बाकी हमने कुछ भी चेंजेस नहीं किए, बाकी सब कुछ सेम है, टूल भी हमारा सेम है। लीड इन लीड आउट में ये एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट ऑन होने चाहिए। ओके किया तो ये देखो बन गए, बट उसने पॉइंट लिए नहीं, इसका तो ले लिया, इनका नहीं लिया, ठीक है। उसका कारण क्या हुआ कि हमने पॉइंट्स नहीं दिए। तो हम ज्योमेट्री में जाके अगर इसके पॉइंट सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि उसको पॉइंट भी तो देने पड़ेंगे ना। देखो हमने सिर्फ चेन सेलेक्ट की, हमने पॉइंट सेलेक्ट नहीं किए। तो हम यहाँ पे करेंगे ऐड, इसको रीचेन ऑल कर देता हूँ, मैं सिर्फ इनको करना चाहता हूँ। तो एक बार हमने इसको सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया, सबको एक एक बार में सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। और उसके बाद पॉइंट दिए, तो पॉइंट कौन सा, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ठीक है। तो हमने पॉइंट भी दे दिए। तो गड़बड़ क्या होगी देखो यहाँ पे, तो हमारे को पहले पॉइंट चाहिए, फिर कर्व चाहिए, फिर पॉइंट चाहिए, फिर कर्व चाहिए। तो उसका तरीका क्या है, अगर मैं इसको चला के दिखाऊं तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि हमारे को ऑब्जेक्ट को पॉइंट्स मिले ही नहीं, ठीक है। तो हम इसकी ज्योमेट्री में जाएंगे, इसको क्लियर कर देता हूं मैं, रीचेन ऑल। तो यानी मकसद कैसे सिलेक्शन होगी इसकी, पहले पॉइंट, फिर कर्व, फिर पॉइंट, फिर कर्व, फिर पॉइंट, फिर कर्व, फिर पॉइंट, फिर कर्व, फिर पॉइंट। बट देखो कितना मुश्किल काम लग रहा है मुझे ये सिलेक्शन करने में, ठीक है। तो मैं इसका एक आसान तरीका भी बताता हूँ, पर मैं तुम्हारे को पहले दिखाना चाहता हूँ चाहिए कैसे, ऐसा चाहिए, ठीक है। ओके करेंगे और रीजनरेट करेंगे तो सबका देखो एंट्री पॉइंट एग्जिट पॉइंट ठीक हो गया। डायरेक्शन हम लेफ्ट राइट कर सकते हैं, जिसको भी हमारे को चेंज करना है तो उसकी ज्योमेट्री में जाओ, और जैसे मुझे इसको चेंज करना है तो चेंज साइड, ठीक है। और मुझे किसको करना है एक बार जनरेट करके देखता हूँ। देखो अंदर आ गया ना, ये भी आ गया, अंदर आ गया, ये भी अंदर आ गया, ये भी अंदर आ गया, ये भी अंदर आ गया, सब अंदर आ गए। इसको करना है मुझे, ठीक है। तो ज्योमेट्री नंबर कौन सी है ये, वो हमारे को देखना पड़ेगा। ज्योमेट्री नंबर है थर्टी फोर, इसकी हम कर देंगे चेंज साइड। ओके करेंगे, जनरेट करेंगे। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छे से ज़रूर प्रैक्टिस करनी है क्योंकि इसकी हमारी को बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो जो भी हमारे को चेंजेस करने हैं, बट हमारे हमने देखा ये बड़ा मुश्किल काम लगा हमारे को, पहले पॉइंट सेलेक्ट करो, फिर कर्व सेलेक्ट करो, फिर पॉइंट सेलेक्ट करो, फिर कर्व सेलेक्ट करो, it's a difficult task, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे इसकी ज्योमेट्री में जाएंगे, एक बार मैं इसको रीच एंड ऑल करूँगा तो यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन होती है ऑप्शंस। इस ऑप्शन में जाके यहाँ पे हमारे पास देखो आ रहा है नेस्टिंग, नेस्टेड चेन, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्लोजेस्ट है तो जो सबसे नज़दीक है वो वाली सिलेक्ट कर लो। हमारे को ये नहीं चाहिए, हमारे को चाहिए optimize inside to outside, inside से बाहर वाली side, inside to outside select करना है हमने, इसको ओके करना है। और इसको सेलेक्ट किया, सिलेक्ट सिमिलर, इसको सेलेक्ट किया, सिलेक्ट सिमिलर, ठीक है। और पॉइंट्स में इस पॉइंट पे क्लिक किया, सिलेक्ट सिमिलर, तो सारे पॉइंट सेलेक्ट हो गए, सबको सिलेक्ट कर लिया हमने, ओके किया तो देखो ये ऑटोमेटिकली उसने अपने आप ये पॉइंट्स को सही पोजीशन पे ले आया, ठीक है। ओके करेंगे, जनरेट करेंगे तो देखो ये ऑटोमेटिकली सब अंदर से पॉइंट पिक करने लग गए, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट दो टॉपिक थे ये, एक तो कि कंटूर में स्टार्ट और एग्जिट पॉइंट कैसे लेना है और ज्योमेट्री कैसे सेलेक्ट करनी है स्टार्ट और एग्जिट पॉइंट के लिए, ठीक है। तो कई ऑप्शन हमारे को समझ में आ गई। नेक्स्ट हम देखेंगे copy edge, copy image, material, next tutorial में देखेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, वीडियो को लाइक का बटन ज़रूर दबाना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। जितने भी फ्रेंड्स लोग mastercam सीखना चाहते हैं, पावर मिल सीखना चाहते हैं, प्रो ई सीखना चाहते हैं, del cam, CATIA, power shape, CAD cam से रिलेटेड कोई भी सॉफ्टवेयर, सॉलिडवर्क्स में cam सीखना चाहते हैं, सॉलिड cam सीखना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। और सिर्फ वही लोग सब्सक्राइब करो जो जेन्युइनली सीखना चाहते हैं, ठीक है। तो हमारा मकसद है कि बढ़िया से बढ़िया वीडियो बनाएं ताकि सबका फ़ायदा हो। अगर आपको कोई ऐसा टॉपिक लगता है जो आप सीखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखना है, ये मेरा नंबर है, इस पर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ठीक है।